हेलो नमस्कार दोस्तों, आप भी यदि भारतीय टीम को सपोर्ट करते तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मैच में जहां न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था और न्यूजीलैंड की टीम ने मात्र 20 ओवर में निन्यानवे रन बनाकर भारतीय टीम को सौ रन का टारगेट दिया था। लेकिन भारतीय टीम जब आई चेस करने के लिए तो भारतीय टीम को ये सौ रन की पारी भी बहुत ही ज़्यादा नजर आई थी। भारतीय टीम ने किसी भी तरह दूसरे टी ट्वेंटी मैच को जीतकर एक एक की सीरीज में बराबरी कर ली है। तो दोस्तों ऐसे में आपको बताएंगे भारतीय टीम की तीसरे Playing 11 के और साथ ही साथ न्यूजीलैंड की Playing 11 के बारे में भी, और ये मैच किस Venue पर खेला जाएगा और भारतीय समय अनुसार किस समय चालू होगा और कौन से चैनल पर आप Live देख सकते हैं। दोस्तों इससे पहले क्या भारतीय टीम तीसरा टी ट्वेंटी में जीत पाएगी या नहीं, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों आइए आपको बताते हैं नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम पर खेले गए अब तक छः मुकाबले में भारतीय टीम को चार जीत मिली है, जबकि विजिटिंग टीम को दो जीत मिली है। पहली बैटिंग करते हुए टीम तीन जीती है, जबकि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम तीन जीती है। उस Pitch पे एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ चौहत्तर है, जबकि सेकेंड स्कोर इनिंग की स्कोर की बात करें तो एक सौ छठ है। इस मैदान पर सबसे हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 224 रन पे दो विकेट है, जो 20 ओवर में भारत के द्वारा इंग्लैंड के खिलाफ बनाया गया था। इस Pitch पे लोवेस्ट स्कोर की बात करें तो 124 रन पर सात विकेट है, जो इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के मैच के दौरान 2021 में बना था। हाईएस्ट सक्सेसफुल चेज की बात करें तो एक सौ छियासठ रन पे तीन विकेट है, जो इंडिया के द्वारा इंग्लैंड के खिलाफ चेज की गई थी। उसके बाद लोएस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो एक सौ पचासी रन है, जो 20 ओवर में इंडिया के द्वारा इंग्लैंड के खिलाफ सक्सेसफुल चेस किया गया था। अब तक खेले गए इस Pitch पे सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए हैं। दोस्तों इस Pitch की बात करें तो इस Pitch पे फास्टर को ज़्यादा मदद मिलेगी, जबकि स्पिनर को थोड़े कम मदद मिलेगी। जबकि इसकी बाउंड्री की बात करेंगे तो बाउंड्री काफ़ी लंबी चौड़ी है। दोस्तों आप भारतीय टीम की Playing 11 की बात करें तो तीसरे टी ट्वेंटी मैच में शुभमन गिल के साथ पृथ्वी शॉ बल्लेबाजी की शुरुआत करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर की बात करें तो राहुल त्रिपाठी और चौथे नंबर की बात करें तो सूर्य कुमार यादव और पांचवें नंबर पर कप्तान हार्दिक पांड्या खुद खेलते हुए नजर आएंगे। जबकि छठे नंबर की बात करें तो वाशिंगटन सुंदर, सातवें नंबर पर दीपक हुडा, आठवें नंबर पर शिवम मावी के जगह मुकेश कुमार को खेलते हुए नजर आ सकते हैं। वहीं नौवें नंबर की बात करें तो चहल खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं दसवें नंबर की बात करें तो उमरान मलिक खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं ग्यारहवें नंबर की बात करें तो अर्शदीप की सिंह की जगह कुलदीप यादव को तीसरे टी ट्वेंटी मैच में मौका दिया जा सकता है। वहीं न्यूजीलैंड की Playing 11 की बात करें तो फिल के साथ डेवन कॉनवे पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। वहीं तीसरे नंबर पर मार्क चैम्पर, चौथे नंबर पर ड्राई मिचेल, पाँचवें नंबर पर ग्लेन फिलिप्स और छठे नंबर पर कप्तान मिचेल सेंटनर खुद बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। वहीं सातवें नंबर पर मिचेल ब्रेसवेल, आठवें नंबर पर जैकब डफी, नौवें नंबर पर ईश सोढी, दसवें नंबर पर ब्लेयर टिकनर, वहीं ग्यारहवें नंबर पर हैनी सिपले इस आखिरी और ती-, तीसरे टी ट्वेंटी मैच में खेलते हुए नजर आएंगे। भारतीय मैच की Timing की बात करें तो भारतीय समय अनुसार शाम सात बजे की ये स्टार्ट होगी। दोस्तों इस मैच में भारतीय टीम लगभग जीतने की पूरी कोशिश करेगी और सीरीज को दो एक से अपने नाम करना चाहेगी।